Hello friends, welcome to A B classes. Friends, आज का सब्जेक्ट है engineering measurement and maintenance practice. इसी सब्जेक्ट को कई यूनिवर्सिटियों में मेट्रोलॉजी एंड मेजरमेंट के नाम से पढ़ाया जाता है। इस सब्जेक्ट का एक चैप्टर है एंगुलर मेजरमेंट, जिसके अंदर हम एंगल को मेजर करने वाले डिफरेंट टाइप्स के इंस्ट्रूमेंट की स्टडी करते हैं। उन्हीं इंस्ट्रूमेंट में से एक इंस्ट्रूमेंट है vernier bevel protractor, जिसको आज मैं समझाने वाला हूं। यदि फ्रेंड्स आप vernier bevel protractor को समझना चाहते हैं तो वीडियो पूरा जरूर देखें। इसके अलावा advance manufacturing, M P M M, P P E C, M T T, I E, E M M P, ऐसे ही बहुत सारे सब्जेक्टों के मैं मैक्सिमम वीडियो डाल चुका हूं, वह आप देखना चाहते हैं तो पर्टिकुलर सब्जेक्ट के नाम से हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें जाकर आप देख सकते हैं। अब फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जैसा टॉपिक लिखा है vernier bevel protractor, सबसे पहले इसके टॉपिक का मतलब समझ लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले लास्ट में जो वर्ड दिख रहा है आपको प्रोट्रैक्टर, इसको आप अच्छी तरह जानते हैं, जिसे हम चांदा बोलते हैं। चांदे के अंदर आपने देखा होगा जीरो से थ्री सिक्सटी के बीच में एंगल मार्क रहते हैं, जिसकी सहायता से हम जीरो थ्री सिक्सटी के बीच में एंगल को मेजर कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स हमें और अच्छी एक्यूरेसी के साथ एंगल को मेजर करना है मिनट में, सेकंड में, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, vernier bevel protractor का यूज करते हैं, जो मिनिमम पांच मिनट तक एंगल को मेजर कर सकता है। मतलब पांच मिनट तक के एंगल को मेजर कर सकता है। और पांच मिनट क्या होता है, vernier bevel protractor का लीस्ट काउंट होता है। अब इसमें वर्नियर नाम क्यों दिया गया? वर्नियर इसलिए दिया गया क्योंकि यह वर्नियर के सिद्धांत पर काम करता है। वर्नियर का जो सिद्धांत होता है, वर्नियर से जैसे हम जो भी डायमेंशन मेजर करते थे उसी सिद्धांत पर यह एंगल को मेजर करता है। अब ये एंगल को कैसे मेजर करता है तो हम इस डायग्राम के थ्रू इसको समझेंगे। सबसे पहले हम जो बता दूं आपको, मैं जो भी वीडियो बनाता हूं मैक्सिमम थ्योरी एग्जाम को कवर करता हूं, तो इसमें भी हमने इसकी डेफिनेशन लिखी है जिसको आप लिख सकते हैं। इसके बाद मैं इसके डायग्राम को एक्सप्लेन करूंगा, उसको भी आपको लिखना है, और कैसे मेजर करते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा, उसको भी आपको थ्योरी एग्जाम में लिखना है। तो यहाँ पर जैसी डेफिनेशन लिखी है, आसानी से आपको लिखना है कि vernier bevel protractor क्या होता है। यह एंगल को मेजर करने वाला एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो मिनिमम पांच मिनट तक एंगल को मेजर कर सकता है। यह वर्नियर के सिद्धांत पर काम करता है और जो प्रोट्रैक्टर रहता है उस पर अंक रहते हैं जीरो से थ्री सिक्सटी के बीच में, और वर्नियर का यूज करके हम इसको मिनट में भी एंगल को मेजर कर सकते हैं। इस तरह आप डेफिनेशन में आसानी से लिख सकते हैं। अब सबसे पहले जो डायग्राम बना हुआ है इसको समझते हैं, इसके कौन कौन से पार्ट्स होते हैं और किस पार्ट्स का क्या फंक्शन है, इस डायग्राम के थ्रू समझते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे दो डायग्राम बने। इधर का जो डायग्राम है लेफ्ट साइड का, जिसको हमें एग्जाम में बनाना है, साफ सुथरा आपको दिख रहा होगा। इधर का एक डायग्राम है जो मैंने दिखाने की कोशिश की कि जो भी हमारा vernier bevel protractor है किस तरह का होता है और कैसे उससे मेजर करते हैं। दोनों डायग्राम को समझते हुए हम चलते हैं। तो सबसे पहले ये जो एग्जाम में डायग्राम बनाना है इसके पार्ट्स को हमें एक्सप्लेन करना होगा, तो इसी को सबसे पहले समझ लेते हैं। सबसे पहला पार्ट लिखते हैं हम स्टॉक, जो यहाँ पर लिखा हुआ है स्टॉक। स्टॉक जो एक सॉलिड पार्ट रहता है जिसके साथ ये वर्नियर स्केल का पूरा जो सर्कुलर पार्ट रहता है वह कनेक्ट रहता है और इसमें एक कट रहता है जिसके ऊपर से ये ब्लेड ऊपर नीचे खिसक सके। ठीक है, दूसरा पार्ट रहता है ब्लेड रहता है। ब्लेड के दोनों तरफ एंगल टाइप में कट रहते हैं, इधर का पैंतालीस रहता है और इधर का साठ रहता है। इसमें भी इस टाइप के कट रहते हैं जिससे कि जिस भी सरफेस पे जिसका हमें एंगल मेजर करना है, जिस भी ऑब्जेक्ट का, उस पर टाइट कर सके। ठीक है, इसके साथ क्या रहता है, ऊपर जो मेन स्केल या कनेक्ट रहती है, इसे मेन स्केल बोलते हैं, ऊपर दिख रहा होगा। मेन स्केल पे क्या होते हैं, जो भी एंगल के मार्क्स रहते हैं, मार्क कैसे रहते हैं इसको ध्यान से समझ लें। इसमें रहते हैं जीरो से नाइन्टी और नाइन्टी से जीरो, मतलब स्टार्टिंग में क्या रहता है zero, ten, twenty, thirty, forty, sixty, इस तरह नाइन्टी तक रहता है। फिर नाइन्टी से घटते हुए क्रम में रहता है ninety, eighty, seventy, sixty, fifty, forty, thirty, twenty, ten और जीरो, मतलब जीरो से नाइन्टी और नाइन्टी से जीरो, इस तरह मार्क रहते हैं मेन स्केल। फिर एक रहती है वर्नियर स्केल। क्या रहती है? Vernier scale. Vernier scale को बनाया जाता है इसकी लीस्ट काउंट के अकॉर्डिंग। तो इसमें क्या रहता है, बीच में क्या रहती है जीरो, बीच में रहता है जीरो मार्क। जीरो से ट्वेल्व पार्ट्स लेफ्ट साइड रहते हैं और twelve parts right right side रहते हैं, मतलब बारह एक साइड और बारह एक साइड। और सभी पॉइंटों की वैल्यू कितनी रहती है, फाइव मिनट रहती है। मतलब हम इसको ऐसे मार्क कर सकते हैं, फाइव मिनट्स के अकॉर्डिंग मार्क कर सकते हैं। मार्क मतलब होता है जीरो से अगर ट्वेल्व इधर के हैं तो कितने ये यहाँ लिखा है, जीरो से हमने पंद्रह फिफ्टीन कर दिया, फिर थर्टी कर दिया, फोर्टी फाइव और सिक्सटी तक पहुंच जाता है, क्योंकि बारह का फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल कितना होता है सिक्सटी। इसलिए हम जीरो से सिक्सटी तक एक साइड मार्क कर देते हैं और जीरो से सिक्सटी सिक्सटी तक दूसरी साइड मार्क कर देते हैं। ठीक है, याद रखें फाइव मिनट का गैप लेके चलते हैं, लिस्ट काउंट बोलते हैं इसको। ठीक है, ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि जो vernier bevel protractor है उसका लिस्ट काउंट कितना रहता है, तो फाइव मिनट रहता है, इसको भी याद रखना है। लेकिन कई और vernier protractor हैं जिनका और भी एक्यूरेसी के साथ मेजर कर सकते हैं, उनमें ढाई मिनट तक भी मेजर कर सकते हैं। ठीक है, तो आप इसको याद रखना है। लेकिन अभी जो नॉर्मल vernier protractor हम यूज करते हैं उसमें फाइव मिनट तक मेजर कर सकते हैं। तो वर्नियर स्केल में जीरो से ट्वेल्व पार्ट एक साइड और जीरो से ट्वेल्व पार्ट दूसरी साइड, और जीरो से सिक्सटी तक हम मार्क कर सकते हैं एक साइड और जीरो से सिक्सटी सिक्सटी तक दूसरे साइड मार्क कर सकते हैं। ये तो बात हो गई फ्रेंड्स, जो भी पार्ट्स थे उनको एक्सप्लेन कर दिया। ये लॉकिंग नॉब रहता है जो बीच में लगी जाती है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, जिस सरफेस को हम मेजर करना उसको हम क्या कर सकते हैं, वहां उस पर सेट करके उसको हम टाइट कर लेते हैं ये लॉकिंग नॉब की सहायता से। कैसे टाइट करते हैं मैंने मेजर करके दिखाया है कैसे मेजर करते हैं।
मेजर करने का तरीका होता है, सबसे पहले जिस भी ऑब्जेक्ट का हमें एंगल मेजर करना है उसकी सरफेस को हम साफ कर लेते हैं, और जो हमारा bevel protractor है उसकी भी सरफेस को हम साफ कर लेते हैं। इसके बाद क्या करते हैं, सबसे पहले स्टॉक लगा हुआ दिख रहा है, इस स्टॉक को उसकी एक सरफेस पर इंसर्ट कराते हैं सही से कि उसकी सरफेस में कोई भी इधर उधर दिखे नहीं, मतलब सही से उसमें फिक्स हो जाए। उसके बाद हम मूव करा के किसको, ब्लेड को मूव कराते हैं, ऊपर से नीचे की ओर लाते हैं और उसको भी दूसरी सरफेस पे हम इंसर्ट कराते हैं और दोनों को सही से मैच कराते हैं। इस सरफेस पे एग्जैक्ट मिलना चाहिए। अब जब हम ब्लेड को घुमाते हैं तो इसकी मेन स्केल भी मूव होती है इधर उधर, क्योंकि स्टॉक के साथ कौन सी वर्नियर स्केल फिक्स है और जो मेन स्केल है वह किसके साथ मूव हो जाती है, ब्लेड के साथ। जब ब्लेड के साथ मूव होती है तो ये इसके मार्क है वह इधर उधर मूव होते हैं और वर्नियर स्केल पर कुछ ना कुछ मैच कराते हैं। तो जैसे ही ये हम इस सरफेस पे सही मिल जाएगा और ये स्टॉक इस सरफेस पे और ब्लेड इस सरफेस पे मैच हो जाएगा। तो हमें ये नॉब बीच में लगा हुआ नॉब दिख रहा होगा आपको इस तरह का, इससे हम टाइट कर लेते हैं। टाइट करने के बाद हम क्या करते हैं, इसकी जो रीडिंग है उसको पढ़ते हैं। अब हमें रीडिंग पढ़ना भी आना चाहिए, तो वह भी मैं एक डायग्राम के थ्रू समझा देता हूं कि रीडिंग को कैसे पढ़ते हैं। तो यहाँ पर एक डायग्राम के थ्रू मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसको ध्यान से समझें। जो ऊपर आपको ये दिख रही होगी, ये जहाँ पर सिक्सटी, फिफ्टी फाइव और फिफ्टी लिखा दिख रहा है, ये होती है मेन स्केल। मेन स्केल कौन सी होती है, ये वाली दिख रही है, जीरो से नाइन्टी और नाइन्टी से जीरो वाली। ये ऊपर मैंने शो कराया जो फिफ्टी, फिफ्टी फाइव और सिक्सटी लिखा हुआ है। नीचे आपको जीरो से सिक्सटी और जीरो से इधर सिक्सटी लिखा दिख रहा है। ये मैंने ये वर्नियर स्केल को शो कराया। हमने जैसे फिक्स किया था, मैंने मान लिया नॉब को टाइट कर दिया, तो इस तरह की स्केल मैच करा गई। अब ये मैच करा गई तो इसको पढ़ेंगे कैसे, इसको ध्यान से समझें। सबसे पहले हम क्या देखते हैं, वर्नियर स्केल का जीरो देखते हैं। वर्नियर स्केल का जीरो यहाँ पर बना हुआ है, आपको दिख रहा होगा। इस वर्नियर स्केल के जीरो को हम कहां पर देखेंगे, दो अंकों के बीच में मेन स्केल की। तो मेन स्केल जो ऊपर दिख रही होगी जिसपे मार्क है जीरो से नाइन्टी और नाइन्टी से जीरो, उसके किन्हीं दो अंकों के बीच में देखते हैं हम जीरो कहां पर है। तो ये वर्नियर स्केल को जीरो जब दिख रहा होगा, जो ब्लू कलर में हमने एक लाइन बनाई, ये वर्नियर स्केल को जीरो जब मैंने देखा तो हम देखा इधर से पचास है तो ऊपर क्या होगा इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, पचपन। तो इधर से मैंने देखा पचास के बाद इक्यावन है, इक्यावन के बाद बावन है, तो इक्यावन और बावन के बाद इक्यावन और बावन के बीच में हमारा जो ब्लू कलर की लाइन, जो जीरो वाली लाइन है वर्नियर स्केल की जीरो वाली लाइन है, वह मेन स्केल के इक्यावन नंबर और बावन नंबर के बीच में मिल रही है। तो इन दोनों जो इक्यावन और बावन मिल रही है उसका पहला वाला अंक हम कंसिडर करेंगे। पहला वाला अंक कौन सा हुआ, इक्यावन हुआ। बावन कौन सा हुआ, बाद वाला। तो बाद वाले को हमें नहीं लेना है, पहले वाले अंक को लेना है जो दोनों अंकों के बीच में मिल रही है जीरो वाली लाइन वर्नियर स्केल की, उसके पहले वाले अंक को हमें कंसिडर करना है, उसी को नोट करना है। तो यहाँ पर देखा पचास और इक्यावन और इधर बावन, तो इक्यावन और बावन के बीच में हमारी जीरो वाली लाइन मिल रही है वर्नियर स्केल की, तो इक्यावन हम नोट कर लेंगे। और इक्यावन किसमें हम नोट करेंगे, डिग्री में नोट करेंगे, क्योंकि ऊपर वाली स्केल किसमें है, डिग्री में है। तो डिग्री में हम नोट कर लेंगे किसको, इक्यावन। अब इक्यावन एंगल हमने मेजर कर लिया, लेकिन अब हमें और एक्यूरेसी के साथ क्या चाहिए और कितने मिनट का एंगल, उसी के लिए हम क्या करते हैं, वर्नियर स्केल का यूज करते हैं। तो वर्नियर स्केल की हम क्या देखते हैं, इसकी स्केल को देखते हैं अच्छी तरह। अब इसकी स्केल पे ध्यान रखना हमें वर्नियर स्केल को ओनली। वर्नियर स्केल के ऐसे अंक को ढूंढते हैं जो ऊपर मेन स्केल के किसी एक अंक पे सही से मिल रहा हो, एक दूसरे पे एकदम करेक्ट। ठीक है, कैसे मिल रहा हो देख लेते हैं जी। हमने देखा वर्नियर स्केल, वर्नियर स्केल के सारे अंकों को हम मेजर करेंगे और ऊपर देखते हुए जाएंगे मेन स्केल पर कि किस पे मिल रहा है। जैसे मैंने ये मेजर करके देखा तो हमने देखा इस सिक्सटी वाला पॉइंट है, ये वाली हमने जो ब्लू कलर मार्क कर दिया जिससे आपको समझ में आ जाए। मैंने पूरी स्केल को देखा, कोई भी अंक एक दूसरे से नहीं मिल रहा है। हमने देखा ये फोर्टी फोर्टी फाइव वाला अंक और सिक्सटी से सही मिल रहा है, एक एग्जैक्ट सिक्सटी से एग्जैक्ट मिल रहा है, मतलब एक दूसरे के ऊपर सही आ रहा है, बकाया सब थोड़े इधर उधर आ रहे हैं। एग्जैक्ट जो भी अंक वर्नियर स्केल का मेन स्केल से मिल रहा हो उसको नोट करते हैं। तो हमने मान लिया वर्नियर स्केल का पैंतालीस वाला अंक ऊपर वाले साठ वाले से मिल रहा है, तो याद रखें साठ को नोट नहीं करना है, वर्नियर स्केल वाले अंक को मेजर करना है। ठीक है, उसी को नोट करना है जो कि ऊपर वाले किसी एक अंक से मिल रहा है। तो यहाँ पर फोर्टी फोर्टी फाइव वाला अंक ऊपर वाले अंक से मिल रहा है मेन स्केल के से, तो पैंतालीस नोट कर लेना है। तो पैंतालीस जो नोट करेंगे वह किसमें होगा, मिनट में होगा। लेकिन अगर किसी में रीडिंग ऐसी दी है जीरो से one two three four five twelve तक दी है, इधर भी जीरो से इधर ट्वेल्व तक दी है, तो इसका लीस्ट काउंट होता फाइव। तो यहाँ पर जो भी मार्क आएगा, ठीक है, जैसे यहाँ पर आना चाहिए नाइन, ठीक है, नाइन आएगा तो नाइन में हम फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव ही हो जाएगा। ठीक है, याद रखें कि अगर वन टू थ्री में अगर नंबरिंग दी है तो सीधा फाइव का मल्टीप्लाई कर देते हैं जो भी लिस्ट काउंट है। अगर इस तरह नंबरिंग दी है तो सीधा उसी पॉइंट को मार्क कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर फोर्टी फाइव दिया हुआ है। तो इसको हम यहाँ पर लिखेंगे कैसे, वह लिख के भी बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दिख रहा लिख रहा लिखा दिख रहा होगा इक्यावन डिग्री फोर्टी फाइव मिनट। इक्यावन डिग्री कौन सा लिया था, क्योंकि इक्यावन और बावन के बीच में मिल रहा था, इक्यावन और बावन के बीच में मिल रहा था, तो इक्यावन हमें कंसीडर करना पहले वाले अंक को, वह डिग्री में रहेगा। फिर वर्नियर स्केल का जो भी अंक ऊपर वाले से मिल रहा है, एग्जैक्ट मिल रहा है, किसी भी अंक से मिल रहा हो, तो हम नीचे वर्नियर वाले स्केल के जो नंबर है, जो जो एग्जैक्ट मिल रहा है ऊपर वाले किसी अंक से, उसको नोट कर लिया हुआ है, किसमें करेंगे, मिनट में। तो इसका मेजरमेंट कितना हो जाएगा, पचपन डिग्री और इक्यावन डिग्री और पैंतालीस मिनट। तो फ्रेंड समझ में आया होगा आपको जो भी समझाने का हमारा तरीका है। एग्जाम में आपको ये दोनों डायग्राम आप एग्जाम्पल के रूप में समझा सकते हैं, इसको तो एक्सप्लेन नहीं करना है, लेकिन आपको मेजर करके भी दिखाना है थ्योरी एग्जाम में, तो इस डायग्राम को बनाएं, इस तरह मेजर करके दिखा दें। Thank you friends.